हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो आभीकाज मॉम किचन फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं मूली के पत्ते और आलू के यह टेस्टी सी सबजी फ्रेंड्स यह जो सबजी आना बहुत ही हेल्दी होती है तो आप इस रेसीपी को जरूर ट्राइ करें वीडियो इस्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और चलिए हम यह टेस्टी सी जो सबजी ने इसको बनाना स्टार्ट करते हैं फ्रेंट्स गैस पर रखें मैंने एक कढ़ाई और मैं अब इसमें आड़ करें और तो यहां पर मैं मस्टर्ड आयल का यूज कर रही हूं यह जो सब्सक्राइब बहुत ही अच्छा लगता है मस्टर्ड आयल यानि कि सरसो के तेल में तो आप इसी में इसको बनाए तो आयल चटक गया है तो अब मैं इसमें बारीक कटा गवां 10-12 लेसन को मैंने बहुत ही बारीक कटक के इसमें एट किया है और इसमें अब मैं हरी मिर्च अड़ कर रही हूं तो हरी मिर्च आप मैं टेस्ट के क्योर्ड करोडईंग डालें इसको हलो का सलब के निस impele Scrum लियरें एक चवथाई चमची यहां पर मैं गरम मसाला एड़ कर लेना है अब इनको हमको अच्छे से मिक्स कर लेना है सबको मिक्स करने के बाद मैं इसमें नमक एड़ कर रही हूं आप अपने टेस्ट के कार्डिंग नमक कम्या ज्यादा कर सकते हैं और सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम पांच मिनट के लिए ढखके इसको हम फूप करेंगे यह बहुत एजी रेसिपी है और बहुत ही जटपट बन के रेड़ी हो जाती है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइए करें तो फ्रेंट्स पांच मिनट हो चुके हो और जो हमारा आलू है इसको हम एक बाद चेक कर ले रहें तो यह देखिए जो आलू है वह हमारा ऐसे मैस करने पर बहुत ही आराम से यह जो है वह मैस हो जा रहा है तो यह जो हमारी सबजी है वह बन के बिल्कुल रेड़ी है तो फ्रेंट्स अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ओके थैंक यू